सेवन है, according to N C F two thousand five the role of teacher has to be, Vyapam का आंसर है बी ऑथोरिटेटिव। और according to P D F of N C F two thousand five, ये आप गूगल पे सर्च कर सकते हैं N C F two thousand five P D F, उस पर लिखा हुआ है सी फैसिलिटेटिव। ये आपको मिल जाएगा N C F two thousand five के पेज नंबर पी डी एफ पे पेज नंबर नाइनटीन में, जहाँ पे लिखा हुआ है role of the teacher. In this context the teacher is a facilitator who encourages learners to reflect, analyse and interpret interpret in the process of knowledge construction. Second question देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है वन हंड्रेड एट का, which of the following is the more general concept. निम्नलिखित में से कौन सी सर्वाधिक संकल्पना है? यहाँ पे आंसर लिया गया है बी इंटीजर, बी पूर्ण संख्या है। इंटीजर का मतलब होता है हिंदी में पूर्णांक संख्या है, जिसमें ऋणात्मक संख्याएं भी शामिल होती हैं, तो वो एक सामान्य संकल्पना नहीं हो सकती। और दूसरा इसका कारण है इसका गलत होने का, बी यहाँ पे इंटीजर दिया गया है, इसका हिंदी में पूर्णांक होता है, और हिंदी में ऑप्शन दिया गया है बी पूर्ण संख्या है, इसका इंग्लिश में होता है होल नंबर। तो यहाँ पे दोनों ही जो विकल्प है, दोनों ही जो ऑप्शन है वो मैच नहीं खा रही हैं। तो ये हम लोग को मिल जाएगा एन सी ई आर टी की बुक में, चैप्टर क्लास सिक्स की बुक में चैप्टर सिक्स में, और क्लास सेवन की बुक में। यहाँ पे दिया हुआ है इंटीजर का डेफिनेशन दिया हुआ है जिसमें ऋणात्मक संख्याएँ दी हुई हैं, तो ये जनरल कॉन्सेप्ट नहीं हो सकता है। ये आपको मिल जाएगा गूगल पे, आप सर्च करेंगे N C R T N C R T books P D F, तो आपको मिल जाएगा। ये क्लास वन टू एट की बुक में जो मैं है उसमें दिया हुआ है। उसके बाद हम लोग यहाँ पे थर्ड क्वेश्चन देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन दिया हुआ है, in a pond small in a pond insects and small fishes are primary micro consumer और सेकेंडरी कंज्यूमर, टर्शियरी और यहाँ पे ऑप्शन लिया गया है द्वितीयक उपभोक्ता, सेकेंडरी कंज्यूमर को। इसका आंसर होना चाहिए प्राथमिक सूक्ष्म उपभोक्ता। ये हम लोग आपको मिल जाएगी डी एड की जो बुक है और सेकेंड ईयर की, उसमें जो ई वी एस की बुक है तो पेज नंबर सेवन में दिया हुआ है। तालाब में जब हम छोटी मछलियाँ, ये आप देख सकते हैं, हरा पौधा, कीड़े, छोटी मछली, बड़ी मछली, मानव, मतलब ये जो श्रृंखला है इसके अकॉर्डिंग तो ये कीड़े और छोटी मछली प्राथमिक उपभोक्ता होंगी। ये आपको नेट के आंसर, नेट में भी आप सर्च कर सकते हैं, वहाँ पे भी इसको प्राइमरी कंज्यूमर बताया गया।